गुड मॉर्निंग पार्ट दस, ईदगाह। इसको हमने आधा पढ़ लिया है। इसमें एक छोटा गरीब लड़का अपनी बूढ़ी दादी से बेतहा तन्हा प्यार करता है। जिस उम्र में छोटे बच्चे अपने लिए मेले से खिलौने खरीदते हैं, उसी उम्र में हमीद नाम का लड़का, एक छोटा लड़का मेले से अपनी बूढ़ी दादी के लिए चिमटा खरीदना पसंद करता है, ताकि रोटी बनाते समय दादी के हाथ न जले। इस चैप्टर में, इस पार्ट में यही बताया गया है। आज हम यहाँ से पढ़ेंगे। हमीद के दोस्त उसे देख हंसने लगे, क्योंकि उसने क्या खरीदा था? चिमटा। सब बच्चों ने खिलौने खरीदे, लेकिन हमीद ने अपनी दादी के लिए चिमटा खरीदा था, इसलिए सभी दोस्त उसको देखकर हंस रहे थे। एक ने कहा, अरे, ये चिमटा क्यों लाया? हमीद ने कहा, यह भी तो एक खिलौना है। अब वो उसको चिमटे को क्या बता रहा है? खिलौना। कंधे पे रखो तो बंदूक। कंधे पे रखो तो क्या बनेगी? बंदूक। और हथेली पर मारकर बजाओ तो क्या तो बाजा। और हथेली से ऐसे बत, मारेंगे तो क्या बनेगा? बाजा। उसमें से आवाज़ आएगी। और चोर आ जाए तो हथियार। चोर आ जाए तो क्या बन जाएगा? हथियार। चिमटा एक और काम कितने अनेक। है ना बड़ा मज़ेदार? तभी नूरे का वकील हाथ से छूटा। यानी उसने मिट्टी का एक खिलौना लिया था वकील, लेकिन वो हाथ से छूटते ही नीचे गिरा और टूट गया। मिट्टी का खिलौना टूट जाता है, लेकिन चिमटा लोहे का था, उसको किस, कितनी बार भी नीचे गिराओ वह वैसा की वैसा ही रहेगा, वह नहीं टूट सकता। महमूद का गुब्बारा फूट गया। बच्चों को हमीद से जलन सी होने लगी। साढ़े ग्यारह बजे बच्चे गाँव को लौट आए। दादी ने हमीद को गोद में उठा लिया। हमीद उसने चिमटा देखा तो पूछा, यह कहाँ से लाए? हाँ, तुमने खरीदा? हमीद ने हाँ कहा। दादी ने कहा, कैसे पागल लड़के हो, न कुछ खाया न पिया, यह चिमटा उठा लाए, यह कोई खिलौना है? हमीद ने कहा, बड़ी अम्मा, यह तुम्हारे लिए लाया हूँ। किसके लिए लाया हूँ? दादी के लिए। क्योंकि क्यों लेके आया? क्योंकि दादी रोटी बनाती थी, रोटी बनाते समय दादी के हाथ जल जाते थे और चिमटा लाएगा तो दादी चिमटे से रोटी सेकेगी तो उनका हाथ भी नहीं जलेगा।
तुम हाथ से रोटी उठाती हो तो तुम्हारा हाथ जल जाता है, जल जाता है ना, इसलिए। दादी यह सुनकर गदगद हो उठी। उनकी आँखें भर आई। उसने हमीद को गले से लगा लिया। यानी हमीद ने अपनी दादी के बारे में सोचा, एक छोटा सा बच्चा जो अपने लिए ना सोचकर अपनी दादी के लिए वह एक उपयोगी चीज़ लेके आया ताकि वह अपनी दादी की सहायता कर सके। हमारा चैप्टर खत्म हो गया है आज। इसके शब्दार्थ हो गए। सही विकल्प पर राइट का निशान लगाओ, ये भी हो गए। सही कथन पर राइट और गलत कथन पर क्रॉस का चिन्ह लगाओ, ये भी हमारा हो गया है। निम्नलिखित शब्दों के लिंग बदलो भाषा और व्याकरण में ये भी हमारा हो गया है। निम्नलिखित शब्दों में से सही शब्द, सही शब्दों के सामने राइट का चिन्ह लगाओ, ये भी हो गया है। अब बचे हमारे प्रश्न उत्तर। प्रश्न उत्तर डेट बारह एक दो हजार इक्कीस, ये हमारा होमवर्क होगा। हमीद क्या सोचकर चरखी पर नहीं बैठा? पैसे कम होने के कारण हमीद चरखी पर नहीं बैठा। ये मैं वीडियो में बता रही हूँ और पिक भी भेज दूंगी। हमीद क्या सोचकर चरखी पर नहीं बैठा? पैसे कम होने के कारण हमीद चरखी पर नहीं बैठा। सेकंड क्वेश्चन, हमीद ने चिमटे को खिलौना क्यों कहा? हमीद ने चिमटे को, को खिलौना इसलिए कहा क्योंकि अगर चिमटे को कंधे पर रखो तो बंदूक और हथेली पर मारकर बजाओ तो बाजा और चोर आ जाए तो हथियार बन जाए और उसे मारने के लिए काम आए। हमीद ने चिमटे को खिलौना इसलिए कहा क्योंकि अगर चिमटे को कंधे पर रखोगे तो बंदूक और हथेली पर मारकर बजाओगे तो बाजा और चोर आ जाए तो हथियार बन जाए और उसे मारने के लिए काम आए, इसलिए हमीद ने चिमटे को खिलौना कहा। थर्ड क्वेश्चन, हमीद ने मिठाई क्यों नहीं खाई? हमीद ने मिठाई इसलिए नहीं खाई क्योंकि उसकी दादी ने भी घर में सेवइयां बनाई थी। वह दूसरी मिठाई खाकर फिजूल में पैसे खर्च नहीं करना चाहता है, नहीं करना चाहता था। वापस सुनो, हमीद ने मिठाई इसलिए नहीं खाई क्योंकि उसकी दादी ने भी घर में सेवइयां बनाई थी। वह दूसरी मिठाई खाकर फिजूल में पैसे खर्च नहीं करना चाहता था। ओके, फिर है फोर्थ क्वेश्चन, हमीद की दादी को किस बात की फिक्र थी? हमीद की दादी को इस बात की फिक्र थी कि सभी बच्चे अपने अपने घर वालों के साथ मेले जा रहे थे, हमीद अकेला ही घूमने जा रहा था, वह कहीं गुम न हो जाए, इस बात की दादी को फिक्र थी।
सभी बच्चे अपनी दादी के साथ, सभी बच्चे अपने अपने घर वालों के साथ मेले जा रहे थे और हमीद अकेला ही घूमने जा रहा था। वह कहीं गुम ना हो जाए, इस बात की फ़िक्र थी दादी को। ओके, फिर फिफ्थ क्वेश्चन, दादी की आँखें क्यों भर आई? दादी की आँखें हमीद द्वारा लाए गए चिमटे के कारण भर आई, क्योंकि हमीद ने अपने लिए कुछ नहीं खरीदा, परंतु दादी के लिए चिमटा लाया ताकि रोटी बनाते वक्त दादी के हाथ न जले। ओके, ये हमारा होमवर्क है। अभी अपना चैप्टर भी फिनिश हो गया, ख़त्म हो गया, ये पूरा पढ़ लिया है हमारा, हमने इसको, और इसके क्वेश्चन आंसर आपको करने हैं और नोटबुक चेक करवानी है।